पिछली क्लास में अपन ने कुछ लेजर बनाना सीखे थे और आज अपन कुछ आगे और लेजर बनाना सीख रहे हैं। <clears throat> लेजर बहुत सारे होते हैं, अपन धीरे धीरे करके उनको समझते चलेंगे। अपन शॉर्टकट की से बना रहे हैं A L C. A L C जैसे ही दबाएंगे आप लेज़र बनाने के लिए आप यहाँ पहुँचेंगे। अब आप यहाँ पर नेम के सामने लेजर का नेम टाइप करेंगे। आज अपन कुछ खर्च के लेजर बना रहे हैं, जैसे सैलरी। तो सैलरी का जो लेज़र है, आप इसे एक तो सैलरी अकाउंट बनाते हैं जिसमें सारी की सारे जो भी वर्कर हैं सबकी सैलरी आ जाएगी, तो ये अपना हो गया सैलरी अकाउंट। इसके अलावा अगर आप जॉब कर रहे हो वहाँ पर आप ये चाहते हैं कि हर एक कर्मचारी की सैलरी अलग-अलग आए नाम से, तो फिर आप यहाँ पर नाम के साथ लिख सकते हैं, जैसे Ajay salary account, Vijay salary account, मतलब जिसके जो जो नाम है आप वो नाम लिखेंगे, ऊपर कॉमा लगाएंगे, फिर एस लगाएंगे, फिर अकाउंट लगाएंगे। इसका मतलब होता है अजय सैलरी अकाउंट मतलब अजय का वेतन खाता, विजय सैलरी अकाउंट विजय का वेतन खाता, ऐसे। और अगर सैलरी अकाउंट सिर्फ लिखना है, इससे क्या होगा, अब अजय विजय मोहन सोहन कोई कोई किसी की भी सैलरी आप देंगे तो सारी की सारी सैलरी इस सैलरी अकाउंट में प्लस होकर आती जाएगी। और स्पेशली नाम लिख रहे हैं तो फिर उनके अकाउंट में जाएगी सैलरी, मतलब उनके अलग अलग खाते में पहुंचेगी, ऐसा रहता है। <clears throat> तो अभी अपन ने यहाँ पर सिर्फ सैलरी अकाउंट लिखा है, अपन अगली क्लास में फिर अलग नाम लिखना भी सीख लेंगे। और एलाइज में कोई दूसरा नाम उपनाम लिखना हो लिखेंगे, नहीं कोई बात नहीं है। अब सैलरी किस में जाएगी ये अपन को देखना है। तो <clears throat> सैलरी जो है वो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जाती है। क्यों जाती है हम उसका रीज़न बता दें। डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्या होते हैं और कौन-कौन से खर्चे डायरेक्ट में कौन से इनडायरेक्ट में जाते हैं। वो सारे खर्चे डायरेक्ट एक्सपेंसेस में जाते हैं जिनको करने या ना करने से हमारे माल का निर्माण कार्य रुक सकता है या प्रभावित हो सकता है, वो होते हैं डायरेक्ट एक्सपेंसेस। और ऐसे एक्सपेंसेस जिनको करने और ना करने से हमारे माल का निर्माण कार्य प्रभावित नहीं होता, वो होते हैं इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। तो जैसे अपन सैलरी देते हैं कर्मचारियों के लिए, अगर हम कर्मचारी को सैलरी नहीं देंगे तो मजदूर तो फैक्ट्री में काम करते रहेंगे, माल बनता रहेगा, तो माल के बनने पर कोई प्रभाव पड़ेगा ही नहीं, क्योंकि सैलरी अपन उनको देते हैं जो फैक्ट्री के बाहर का काम मैनेज करें, या मजदूर को अपन सैलरी देते ही नहीं, उसे मजदूरी देते हैं। फिर अगर आप यहाँ पर एक खर्च लिखेंगे वेजेस, मजदूरी, तो मजदूरी नहीं देंगे तो फिर मजदूर काम नहीं करेंगे, काम रुक जाएगा, तो वो किस में आएगी, डायरेक्ट एक्सपेंसेस में आएगी। हम एग्जाम्पल में कुछ नाम बता रहे हैं जो डायरेक्ट एक्सपेंसेस में आते हैं, जैसे ऑक्ट्राय यानी चुंगी, अपन जब कच्चा माल लेकर आते हैं तो रास्ते में अपन को चुंगी कर देना पड़ता है, चुंगी टैक्स, वो चुंगी है, वो नहीं देंगे तो अपना कच्चे माल से भरा वाहन जो आ रहा है वहीं पर रुक जाएगा, आगे नहीं आ पाएगा, तो अपनी फैक्ट्री तक माल पहुंचेगा नहीं। उसके बाद आवक गाड़ी भाड़ा यानी कैरीज इनवर्ड, जिस गाड़ी में माल आ रहा है, अपना सामान आ रहा है, कच्चा माल, उसे अपन कैरीज इनवर्ड देते हैं, आवक गाड़ी भाड़ा, वो नहीं देंगे तो अपने पास माल नहीं आ पाएगा। मजदूरी, वेजेस, ये नहीं देंगे तो मजदूर काम नहीं करेंगे। फैक्ट्रीज इलेक्ट्रिकल एक्सपेंसेस, फैक्ट्री का बिजली का बिल, ये नहीं भरेंगे तो फैक्ट्री मशीनें नहीं चलेंगी, काम कैसे हो पाएगा। इस तरह से <clears throat> तो कुछ ऐसे खर्चे होते हैं। ऐसे ही फैक्ट्री में मशीनें कुछ फ्यूल वगैरह डलता है जो भी है, वो सारा खर्च भी आएगा डायरेक्ट में। तो आप सोचेंगे जॉब करते समय ऐसे खर्चे जिनसे आपके माल का निर्माण कार्य रुक सकता है या प्रभावित हो सकता है, वो सारे डायरेक्ट एक्सपेंसेस में आते हैं। ऐसे खर्चे जिनसे आपके माल के निर्माण कार्य पर कोई प्रभाव ही नहीं पड़ता, वो सब आते हैं इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में। अब इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस कौन-कौन से हो सकते हैं, जैसे विज्ञापन, एडवर्टाइजमेंट करना, या फिर किराया देना, कमीशन देना, सैलरी देना, ये सारे आपके इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में आएंगे। ऐसे और भी बहुत सारे खर्चे हैं जो इनडायरेक्ट में आते हैं। ब्याज भी अपन देते हैं, कभी कर्ज ले लिया तो ब्याज देंगे, वो भी इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में आता है। और ब्याज मिल गया तो इनडायरेक्ट इनकम हो गया, इस तरह से। तो ये अपन ने खर्चों को समझाया। तो सैलरी किस में जाएगा, ये जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में। अपन यहाँ पर आई दबाएंगे, जैसे हम आई प्रेस करते हैं तो यहाँ पर आप देखो आई वाले जो ग्रुप हैं वो सब डार्क हो रहे हैं। अब यहाँ पर अपन देखेंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस कहाँ पर है और अपन उसको चुनेंगे और एंटर दबा देंगे। यानी अप्रत्यक्ष व्यय, हिंदी में बोलते हैं अप्रत्यक्ष व्यय, इंग्लिश में इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। यहाँ अपन ओपनिंग, ओपनिंग बैलेंस डालेंगे, सैलरी का पुराना जो क्लोजिंग बैलेंस था उसे अपन यहाँ पर लिख देंगे। कुछ नहीं है तो कोई बात नहीं, अपन नया नया बना रहे हैं अभी, एंटर दबाते चलेंगे। इसी तरह से आप जैसे हमने आपको एग्जाम्पल में एक लेजर बना के दिखाया है सैलरी अकाउंट, ऐसे आप रेंट अकाउंट, कमीशन अकाउंट, सारे खर्च के अकाउंट यहाँ बनाते जाना और किस किस में जाना है वो भेजते जाना। कमीशन अकाउंट इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जाएगा, रेंट अकाउंट इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में ही जाएगा, वेजेस डायरेक्ट में जाएगा, ऐसे बनाते जाना और अंडर में भेजते जाना। अभी अपन वाउचर एंट्री करना सीख रहे हैं, एक एंट्री करेंगे अपन बस, बाकी अपन एंट्री कल करेंगे। अपन वापस आ रहे हैं, आपको एस्केप बटन को तब तक दबाते रहना जब तक आप गेटवे ऑफ टैली पर ना पहुंच जाएं। यहां पहुंचने के बाद फिर आपको वी, वी वाउचर का शॉर्टकट है उसको प्रेस करना है, तो वी दबाएं या फिर अकाउंटिंग वाउचर पर आप पहुंचें, एक ही बात है। ये <clears throat> जो आप देख रहे हैं यहाँ पर हम वाउचर एंट्री करते हैं।
और साइड में आप देख रहे हैं ये वो वाउचर हैं जिनमें हमको एंट्री करना है। जिस प्रकार की एंट्री करना हो उस प्रकार के वाउचर को चुनना पड़ता है और वो एक्टिवेट हो जाता है, फिर हम उसमें एंट्री कर सकते हैं। माना कि <clears throat> हमको सबसे पहले व्यापार स्टार्ट कर रहे हैं, उसकी एंट्री करना है, तो कैपिटल आएगा व्यापार में, कैश आएगा, तो वो एंट्री हो जाएगी रिसीप्ट में। ये रिसीप्ट, इस पर क्लिक करेंगे आप, जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर रिसीप्ट जो वाउचर है वो एक्टिवेट हो जाएगा। फिर आप उसमें एंट्री कर सकते हैं। अकाउंट में लिखते हैं कैश, क्योंकि आप घर से कैश लेकर आ रहे हैं, तो जो आप लेकर आ रहे हैं व्यापार में वो आप लिख दें, तो कैश आ रहा है, अपन ने लिख दिया कैश। अब कैश कहाँ से आ रहा है, तो नीचे आप लिख रहे हैं कैपिटल। अपन स्टार्ट कर रहे हैं बिजनेस, तो यहाँ अपन लिखेंगे कैपिटल। <clears throat> अपन ने कैपिटल का लेजर अभी नहीं बनाया क्योंकि पहले अपन ने बनाया था उस समय, तो वो कंपनी अभी यहाँ से डिलीट हो चुकी है। अब यदि कभी ऐसा हो जाता है कोई लेज़र आप यहाँ पर लिखना चाह रहे हैं पर वो लेज़र आपने बनाया ही नहीं, तो यहाँ पर भी आप शॉर्टकट की द्वारा लेज़र को बना सकते हैं। तो वो शॉर्टकट की है अल्टर सी। अगर आप यहाँ पर अल्टर सी प्रेस करते हैं तो डायरेक्ट आप लेज़र क्रिएशन पर पहुँचते हैं। अब यहाँ पर आप डायरेक्ट लेज़र बनाएँगे, ऐसे लेज़र जो आप पहले बनाना भूल गए या नहीं बना पाए। तो यहाँ पर लिख रहे हैं कैपिटल, अपन ने लिखा है capital account, capital account under में जाता है, कैपिटल अकाउंट में ही उसको अपन ने भेज दिया कैपिटल अकाउंट में। फिर अपन जैसे ही इंटर दबाते हुए आगे बढ़ेंगे तो फिर ये वहाँ पर कैपिटल लिखा जाएगा जहाँ पर पहले अपन नहीं लिख पा रहे थे। तो आपको ये ध्यान रखना, जिन जिन का अपन ने लेज़र नहीं बनाया है वो वाउचर एंट्री हम करेंगे तो हमें उस समय परेशानी आएगी, उस समय बनाना पड़ेगा तुरंत। तो ये अपन एक बार बना लिए कैपिटल अकाउंट, अब एक वर्ष तक हम बार बार ये नहीं बनाना पड़ेगा, या उसमें सेव हो चुका है, अब एक वर्ष तक ही रहेगा बस, जब तक हम इसको डिलीट ना कर दें। जब आप जॉब करेंगे तो वहाँ पर आपको सावधानी से काम करना होता है। इस डाटा को आप पेन ड्राइव में लेकर भी रखें, सिस्टम में भी रखें, क्योंकि अगर बाई चांस सिस्टम में वायरस या किसी कारण से विंडो करप्ट होती है, डाटा चला जाता है, तो पेन ड्राइव हमारे पास सेव रहेगा। पेन ड्राइव से आप दोबारा डाटा उसमें पेस्ट कर लेंगे। लेकिन अगर हम पेन ड्राइव डाटा नहीं रखा और छः सात महीने की एंट्री कर चुके हैं और फिर विंडो करप्ट हो जाती, कुछ भी समस्या आ जाती है, तो आप डाटा चला जाएगा, फिर आप परेशानी आएगी, दोबारा सारी एंट्री करना पड़ेगी। माना कि अपन ने व्यापार स्टार्ट किया दो लाख रुपए लगाकर, यहाँ पर अपन ने दो लाख रुपए लिख दिए, कोई भी अमाउंट आप यहाँ पर लिख सकते हैं जो भी लगाया हो। नरेशन लिखेंगे अपन being started business with cash, Hindi में रोकड़ द्वारा व्यापार आरंभ किया, रोकड़ मतलब कैश, रोकड़ लाकर व्यापार आरंभ किया, ऐसा बोलते हैं अपन उसे।
तो ये अपन ने नरेशन लिखने के बाद अपन एंटर दबा देंगे, यहाँ पर आगे बढ़ेंगे, फिर अपन अगली एंट्री कर सकते हैं, कोई भी एंट्री करना हो इसी तरह अपन एंट्री करना होती है। पर एंट्री करने से पहले ध्यान ये रखना है कि सारी सारी एंट्री सही वाउचर में हो, मतलब जिस वाउचर में जो एंट्री की जाती है उसी के अंदर करना है। गलत वाउचर अगर एंट्री कर देंगे तो फिर वो गलत एंट्री हो जाने के कारण सारे लेजर, सारे खाते सब गलत हो जाएंगे, फिर balance sheet, profit and loss account सब गलत हो जाएंगे। इसलिए आपको सही सही वाउचर को चुनना है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। <clears throat> हम अगली क्लास में बताएंगे और आगे कि कौन-कौन से वाउचर में किस प्रकार की एंट्री किया जाता है, ताकि आप उनको ध्यान रख सकें। ठीक है।